अलो एवरिवन एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है साहित्ति जोती में आज की इस वीडियो में हम लोग वेस्ट बंगॉल बोर्ड क्लास 6 के सिलिबस को पढ़ेंगे जिसमें आज हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश इंग्लिश में सलेकर से जिए तक यानिकर सेकें स Inspector और पहर समय ओंदव और जो इक्जाम हैं उसमे परिक्षा में परिक्षा में क्या-क्या लेपलेबस है English का ठीक है यह हमारा English second language है और हमारी जो किताब है जिसे हम लोग पढ़ते हैं वो है Blossom ठीक है First Summative का एक्जाम है First Summative के एक्जाम में सबसे पहले Blossom से आपका Reading Comprehension आने वाला है Scene ठीक है ढिखान रखिएगा यह जो है यह तीन है, सबसे पहले इसमें पहला जो आने वाला है, वो है revision lesson, इसके बाद lesson 1 से लेके 3 तक, यानि कि, lesson 1, lesson 2, और lesson 3, ठीक है, इन ही पाठों में से आपका एक 3 passage आएगा, ठीक है, 3, अब उसमें आपको करना क्या होगा, जैसे पाठ में से कोई एक passage निकालके आपको दे दिया जाएगा, उसी पर से base करके कुछ questions दिये जाएगे, आपको वो passage अच्छे से पढ़ना होगा, पढ़के उसके बाद जो question दिय यह रहेंगे, उस passage में से ढूंड ढूंड के उसका answer लिखना पड़ेगा, ठीक है, यह आपका scene passage आने वाला है, ठीक है, अगर हम grammar और vocaps की बात करें, तो इसमें सबसे पहले आएगा noun, ठीक है, noun आएगा, इसके बाद आपका verb आएगा, proper forms of verb आएगा, ठीक है, यह तीन की बात करें अगर हम, तो इसमें describing your experience, describing family tree, यानि अपने परिवार के बारे में बताईए, इसके अलावा journey by boat, train या bus, इन तीनों में से कोई एक, ठीक है, यह आपको आपके, जो class teacher है, जो English पढ़ाते हैं, वो आपको बताएंगे, English subject के जो teacher है, वो आपको बताएंगे, इसके हमारी दूसरी जो किताब है, fragrance, fragrance की बात करें अगर, तो fragrance में से आपका जो practice करना है, ठीक है, practice from page 1 to 62, यानि की, fragrance में से आपको page 1 से लेके 62 तक पढ़ना है, ठीक है, यह आपका first summative का है, ठीक है, first summative, अगर हम second summative की बात करें, second summative evaluation की बात करें, इसमें जो blossom से आने वाला है फिर से आएगा आपका reading comprehension, ठीक है, इसमें आएगा lesson 4 से लेके lesson 8 तक, ठीक है, कौन-कौन सा, lesson 4, lesson 5, 6, 7, or 8, lesson 4 से लेके 8 तक, ठीक, इसके अलावा, reading comprehension आने वाला है, इसमें एक नया चीज, unseen, ठीक, एक आने वाला है, scene, scene मतलब जो यह आप chapters पढ़ेंगे, lesson 4, 5, 6, 7, 8, इसमें से कोई उठा के देगा आपको, और दूसरा आपका जो बता रहा है, वो है reading comprehension unseen, यानि आपका पढ़ा हुआ नहीं रहेगा, कहीं से भी मैडम यह सर उठा के दे सकते हैं, लेकिन आपको करना वही है, passage को पढ़ना ह और questions दिये रहेंगे, ढून ढून के answer करना है, ठीक है, हाँ, इस चीज को कैसे करेंगे, इसके लिए आप market में, बजार में question banks मिलते हैं, उसको आप देखके सीख सकते हो, यह आप class में भी कर सकते हो, ठीक है, अगर हम second summative में grammar की बात करेंगे, grammar और vocabularies में क्या क्या आएग article, subject verb agreement, adverb, prefix, suffix, have verbs, sentence and its kinds, और preposition, ठीक है, तो यह grammar में से आएगा आपका, अगर writing skill की बात करेंगे, तो इसमें आएगा describing a place, एक जगह के बारे में बताईए, river के बारे में, ठीक है, इसके अलावा आपका आएगा, dialogue writing, describing wish, describing experience, story writing, यह चीज़े आ सकती है, प्रेगनेंस में से आपका आएगा page number 63 से 132, ध्यान रखिएगा, ती reset से 132 यानी की 63 से 132 तक, इतना syllabus जो है, वो आपका second semative का है, अगर अब हम third semative की बात करें, third semative देखिएगा, 70 marks का होगा पूरा, ठीक है, और यह आपकी आखरी परिक्षा होगी साल की, इसमें, blossom से आपका reading comprehension scene आएगा, lesson 9 से लेके 12 तक, lesson 9, lesson 9, 10, 11, 12, ठीक है, यह आएगा आपका, इसके अलावा, revision lessons भी आ सकते हैं, 3 and 7, ठीक है, revision lesson, यह आपका अल्रेडी पढ़ा दिया होगा, revision lesson 3 और 7, ठीक है, यह चीज़े, यह reading, इसमें से reading passage वाल आएगा, इसके अलावा, reading comprehension भी आएगा, ध्यान रखिएगा, reading comprehension, unseen का, seen मने देखा हुआ और unseen मने जो देखा हुआ नहीं है, ठीक है, unseen passage कहीं से भी sir, madam उठा के देंगे आपको, और उसको पढ़के उस पे जो question रहेगा, वो आपको करना होगा, इसकी practice के लिए आप कोई भी बजार मे उपलब्द question bank ले सकते हैं, वहां से आप अच्छे से practice करके इसको सीख सकते हैं, इसके बाद यदि हम grammar और vocabs की बात करें, तो फिर से इसमें article, prepositions, sentence and its kind, linkers, subject, verb, agreement, noun, prefix, suffix and topics done in lesson 3 and lesson 7, ठीक है, तो यह आपका previous chapter में से भी आएगा, final exam में, अगर हम writing skill के बारे में बात करें, तो writing skill में सबसे पहला आएगा, story writing, paragraph writing, dialogue writing, lesson 3 और 7 में जो बताया गया रहेगा, वो, प्यूकि यह आपका final exam है, तो इसमें नए chapters तो आएंगे ही आएंगे, इसके अलावा जो previous chapters हैं, first semative और third semative में जो आपको पढ़ाया गया है, उसमें से तो यहाँ पर आपका page number 133 से 175, 133 से 175, इसके अलावा previous में से 49, previous यह नहीं पहले जो पढ़ाया गया है, वो 49 से 62, और उसके बाद 108 से 1119, मनलत 119 तक, 119 तक, यह आपका syllabus है, third semative का, तो यहाँ पर हम लोगोंने, first semative, आप देख सकते हैं, first semative, फिर second semative, और फिर जो है वो third semative का, जो पूरा English का syllabus है, उसको जाना, आगे आने वाली वीडियो में जो हमारे other subjects हैं, जैसे math हो गया, history हो गया, geography हो गया, उसके जो syllabus है, उसको भी हम cover करेंगे, उसको भी हम देखें और अच्छे से अपनी त्यारी कर सकें, आसा है कि यह वीडियो आपकी त्यारी के लिए उप्योगी होगा, और इससे आपको अवश्य कोई न कोई लाव मिलेगा, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे, तो इसे like करना, channel को subscribe करना, और अपने दोस्तों को share करना तो बि और आपको अजआ लोस्तों के बिएरवाओय करना आपको भी त्यारी तैक वह बिएर यहत Never End